हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल The Exam Helper में। तो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक वार्निंग देना चाहूँगा जितने भी EMRS JSA के कैंडिडेट हैं उनके लिए, कि अगर आप ये सोच रहे हैं कि जब आपका एग्ज़ाम का रिजल्ट आ जाएगा JSA का, उसके बाद मैं कहीं ना कहीं टाइपिंग स्टार्ट करने की कोशिश करूँगा, तो आप इस गलती में मत रहिएगा, आप बिल्कुल फेल हो जाओगे। और अभी से आपको स्टार्ट कर देना चाहिए, या तो यानी कि आज के ही दिन से आपको अपनी टाइपिंग जो है स्टार्ट कर देना चाहिए। अगर आपको विश्वास नहीं होता तो आप मत करिए, जब रिजल्ट आएगा तब टाइपिंग स्टार्ट करिएगा और फेल हो जाएगा, क्योंकि एक ही मौका देती है ज़िंदगी। तो अभी से आप ये गांठ बांध लीजिए कि आपको डेली टाइपिंग करना है। टाइपिंग किसको करना है तो ये कट ऑफ का वीडियो देख लेना, अगर इतना रेंज आ रहा है तो बिल्कुल आप टाइपिंग में लग जाइए, तो आपका हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। चलिए, उससे दो तीन नंबर कम भी है तब भी आप बिल्कुल टाइपिंग में लग जाइए। चलिए, इस वीडियो को स्टार्ट कर, इस वीडियो को, इस वीडियो को मैं इसलिए बना रहा हूँ कि ताकि जो टाइपिंग का आपका जो डर है, यानी कि किस तरीके से टाइपिंग होगी, बेस्ट सॉफ्टवेयर कौन सा है, बेस्ट keyboard कौन सा लेना चाहिए जिससे हम टाइपिंग में अच्छा परफॉर्मेंस कर पाएँ, इसलिए मैं ये वीडियो आपके लिए बना रहा हूँ। दूसरी चीज़, इस वीडियो के लिए मैं दो कैटेगरी में डिवाइड करने वाला हूँ। पहली रहेगी बिगिनर्स के लिए, जो कि बिल्कुल बिगिनर्स हैं और अभी तक उन्होंने टाइपिंग का टी भी नहीं आता है। दूसरी रहेगी कि टाइपिंग उन्होंने थोड़ी बहुत आती है, बस उनको प्रैक्टिस की ज़रूरत है, तो उनको क्या करना चाहिए और जो बिगिनर्स हैं उनको क्या करना चाहिए, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर देखिए, इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि जो EMRS की तरफ से टाइपिंग के लिए जो भी नोटिफिकेशन डाला गया उसमें कौन कौन सी चीज़ें जो बोली गई हैं, वो मैंने वीडियो बना दिया ये वाला। तो जो नहीं देखा है जाके सबसे पहले उस वीडियो को वॉच करना, then इस वीडियो को आप अभी काट के चलिए दोबारा इस वीडियो पर आना। मैंने उस वीडियो को कंटिन्यू करते हुए ये वीडियो बनाया हुआ है। चलिए, तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो बिगिनर्स हैं उनके लिए मैं बात कर लेता हूँ यहाँ पर कि जो बिगिनर्स हैं, बिल्कुल नए फ्रेशर बंदे हैं जिन्होंने आज तक टाइपिंग नहीं की है बिल्कुल भी, तो उनको किस तरीके से, क्योंकि उनको ना तो keyboard के बारे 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 में कुछ मालूम होगा किस तरीके से हाथ सेट करना है, किस तरीके से प्रैक्टिस करनी है, सॉफ्टवेयर बेस्ट कौन सा होता है, तो उनके लिए मैं ये बात बोलने वाला हूँ। फिर हम इसके बाद थोड़ी देर बाद, एक दो मिनट बाद, हम जो ऑलरेडी टाइपिंग सीख चुके हैं, बस उनको स्पीड अपनी अप करनी है, तो उनके बारे में हम डिटेल में यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। ओके, चलिए, तो सबसे पहले जो बिगनर्स हैं उनको अगर देखिए दो ऑप्शन है। एक तो ये है कि अगर आपके पास पीसी है या आपके पास लैपटॉप है तो आप टाइपिंग कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन ये रहेगा, जो सबसे बेस्ट ऑप्शन मैं मानता हूँ कि वही आपका बेस्ट है, थोड़े से पैसे खर्च होंगे, बट दूसरा जो ऑप्शन है इट इज़ बेटर, because वहाँ पर आपको प्रैक्टिकली रूप में सारी चीज़ें देखने को मिलेगी। वो है आपके नियर बाय में कोई भी कोचिंग है तो आप जाके फटाक से उसे ज्वाइन कर लीजिए। ज़्यादा नहीं, 500 से लेकर 800 के बीच में आपका मंथली का चार्जेस वहाँ पर रहेगा, या हो सकता है कि तीन मंथ का या टाइपिंग सिखाने का दो से ढाई हज़ार वो इस, इस तरीके से चार्ज करें। आपको कोई भी एक टाइपिंग सीखनी है, या तो आप हिंदी सीख लीजिएगा, एक इंग्लिश। मैं सजेस्ट करूँगा कि आप केवल इंग्लिश को प्रेफर कीजिएगा, ठीक है। तो दो से ढाई हज़ार हो सकता है वो एक बार में चार्ज करे तो दो से ढाई हज़ार चार्ज करेगा, और अगर वो मंथली करेगा तो 500 से लेकर 800 तक के बीच में ये रेंज हो सकती है। तो मैं जो बेस्ट ऑप्शन रहेगा वो सजेस्ट करूँगा कि आप नियर बाय कोचिंग जाइए, ठीक है, अगर उपलब्ध है तो। अगर जिनके पास नियर बाय कोचिंग उपलब्ध नहीं है तो वो क्या कर सकते हैं, उनके लिए एक बेस्ट सॉफ्टवेयर है, तो वो मैं आपको चलिए यहाँ पर दिखा देता हूँ कि कौन सा बेस्ट सॉफ्टवेयर है। ये केवल उनके लिए है जिनके पास पीसी है या लैपटॉप है, उनके लिए मैं ये सॉफ्टवेयर बता रहा हूँ। और जिनके पास पीसी लैपटॉप नहीं है तो नीचे कमेंट कर दिएगा, अगर ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आएंगे तो मैं आपको बता दूंगा कि जो आपका मोबाइल होता है, केवल आप अपने मोबाइल से और एक कीबोर्ड लेकर किस तरीके से आप जो है घर बैठे मोबाइल के थ्रू टाइपिंग सीख सकते हैं, मैं उसका भी आपको सॉल्यूशन यहाँ पर प्रोवाइड करा दूंगा अगर आप मुझे बोलेंगे तो। ओके, चलिए, तो सबसे पहले जिनके पास पीसी लैपटॉप है, जो बिगिनर्स हैं, उनके लिए बेस्ट सॉफ्टवेयर मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ कौन सा बेस्ट, बिल्कुल फ्री है, कोई एक रुपये चार्ज नहीं लगने वाला, फ्री सॉफ्टवेयर दिखा देता हूँ किस तरीके से आपको टाइपिंग लर्न करना है पहले और किस तरीके से उसकी प्रैक्टिस करना है, पूरा कुछ उसमें फ्री ऑफ कॉस्ट दिया हुआ है। तो चलिए यहाँ पर मैं आपको स्क्रीन की तरफ लिए चलता हूँ। चलिए तो दोस्तों देख सकते हैं, आपको मेरी स्क्रीन दिख रही होगी पूरा। यहाँ पर एक सॉफ्टवेयर दिख रहा है जिसका नाम है सोनी टाइपिंग ट्विटर, तो ये आपको डाउनलोड कर लेना है। अब आप बोलेंगे डाउनलोड कैसे करना है, यूट्यूब पर चले जाना, इस तरीके से यहाँ पर डाल देना। देखिए मैं आपको करके दिखाता हूँ, ठीक है, इस तरीके से। हाँ, उससे पहले बता दूं कि आपने EMRS JSA का एग्जाम दिया था, तो यहाँ पर मैंने एक पोल कंडक्ट कराया है। जाके सबसे पहले इसको जो है यहाँ पर वोटिंग वोट अपना कर दीजिए जाके, कि जिससे हमें एक सटीक आंकड़ा मिल जाए और आपको भी एक सटीक डाटा मिल जाएगा, ठीक है। तो जाके इसको कर लीजिएगा। और सेकंड थिंग इज़ कि यहाँ पर मैंने टाइपिंग से रिलेटेड एक वीडियो पहले बना दिया था, तो ये वाला वीडियो जरूर देख लेना, मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। और कट ऑफ हाई क्यों जाएगा मैंने इसका भी बता दिया, ठीक है। आपको सिंपली यहाँ पर कर देना हाउ टू डाउनलोड हाउ, है ना। चलिए मैं वीडियो पॉज करके टाइप करके दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों इस तरीके से टाइप कर देना how to download Sony typing tutor in PC free. इस तरीके से कोई भी आप वीडियो देख लेना एक दो जिसका सटीक लगे उससे डाउनलोड करके आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, पूरा फ्री में आपको मिल जाएगा। जब आप इसे डाउनलोड कर लेंगे तो इस तरीके से आपको क्लिक करना है, ठीक है। ये बिगिनर्स के लिए भी और जिनको प्रैक्टिस करना है उनके लिए भी ध्यान रखिएगा, बिगिनर्स के लिए ये सीखने और प्रैक्टिस करने के लिए, और जिन्हें प्रैक्टिस करनी है उनके लिए भी मैं यही रिकमेंड करूंगा। बट उनके लिए जो कीबोर्ड्स कौन सा बेस्ट रहेगा वो भी बताऊंगा, जो बिगिनर्स है उनके लिए भी कौन सा कीबोर्ड बेस्ट रहना चाहिए वो भी आपको बताने वाला, ठीक है। देखिए जो बिगिनर्स है उनको क्या करना है, यहाँ पर जो लर्न टाइपिंग आपको दिख रहा है, देखिए यहाँ पर जो लर्न टाइपिंग दिख रहा है इस पर क्लिक करेंगे। देखिए बिगिनर्स लोग जो इस तरीके से आप क्लिक करेंगे ये आपके सामने खुल के आ जाएगा। यहाँ पर ढेर सारी एक्सरसाइज आएंगी। यहाँ पर जैसे ही आप ऐप दबाएंगे, देखिए ऐप ब्लैक है तो मैं ऐप दबाता हूँ, देखिए ऐप दबा दिया, यहाँ से मैं स्टार्ट कर लेता हूँ, ऐप हो गया, फिर जे, तो इस तरीके से आपको हाथ सेट कर लेना इस तरीके से, कुछ चार उंगली यहाँ आती हैं इस तरीके से, देखिए ए एस डी एफ इस तरीके से, और एक आपकी इस पे रहेगी, बाकी की चार इन दोनों को छोड़ के यहाँ से जे से शुरू हुआ जो राइट हैंड रहेगा, दोनों हाथों को इस तरीके से रख लेना। यहाँ पर ये भी इंडिकेट करता है कौन सा दबाना है और ये भी आपका इंडिकेट करता है, ठीक है। तो इस तरीके से आप टाइपिंग कर लेंगे, यहाँ पर सीख जाएंगे टाइपिंग, ठीक है। डेली पैरा इसमें बदलते रहते हैं। दूसरा, जब आप टाइपिंग सीख जाएंगे यहाँ पर, ठीक है, इसके बाद टेक टेक टेस्ट भी आप लगा सकते हैं। जब आप टाइपिंग सीखें तो यहाँ से टेस्ट वगैरह लगा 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 लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद जिन अब अब जिनको केवल प्रैक्टिस करना है और जो टाइपिंग सीखने के बाद प्रैक्टिस करेंगे वो यहाँ पर चलिए ना कॉमन एग्जाम पैटर्न पर, यहाँ पर इंग्लिश टेस्ट लिखा हुआ है टाइपिंग का, ठीक है, ऑल इन वन है ये, ठीक है। इसी तरीके से आपको कर लेना। तो यहाँ पर ये सब कुछ आ रहा है, ये आर्ट पैसेज आ रहा है और यहाँ पर आपका क्या आ रहा है, एक टाइपिंग के लिए पैसेज आ रखा है, ठीक है। यहाँ से देखिए यहाँ पर कुछ सेटिंग्स दी हुई हैं, तो इस सेटिंग में कि बैक स्पेस अलाउ करना, वर्ड हाईलाइट करना है, नहीं करना, इस तरीके से सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो ये मैं आपको बाद में बता दूंगा, बट आप अभी इस पर नॉर्मल प्रैक्टिस कीजिए जैसे ये आ रहा है, इस तरीके से आप जाके प्रैक्टिस कर लीजिएगा। और भी इसमें फीचर्स है वो भी मैं आपको डे बाय डे में बताते रहूँगा कि किस किस तरीके से आप अपनी स्पीड को इंक्रीज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये था आपके लिए, ठीक है। चलिए तो दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको सॉफ्टवेयर बता दी जो बिगिनर्स हैं और जो प्रैक्टिस करना चाहते हैं वो, और जो सीख के बाद में प्रैक्टिस करेंगे उनके लिए भी मैंने आपको चीज़ें बता दी हैं कि किस तरीके से सॉफ्टवेयर है। इस सॉफ्टवेयर में कुछ सेटिंग्स होती हैं, उनको किस तरीके से अ, जो है यहाँ पर चेंज करना है, किस तरीके से उनका यूज़ करना है, और भी इसमें ढेर सारे ऑप्शन है, ठीक है। अ, आप कमेंट कर दीजिएगा कि मुझे इस बारे में जानना है तो मैं उसके लिए पर्टिकुलर एक वीडियो बना दूंगा। हालांकि मैं ऑटो ऑलरेडी इसके बारे में एक, एक दो दिन बाद वीडियो बना दूंगा कि किस तरीके से जो, जो आपका EMRS का एग्जाम है उसमें किस तरीके से आपकी टाइपिंग पूछी जा सकती है और कौन सा इसमें से जो ऑप्शन है, कौन सा टेस्ट आपको लगाना चाहिए जिससे आपका एग्जाम निकल जाए, वो भी मैं आपको बता दूंगा। हालांकि उसके लिए आप कमेंट भी करते रहिएगा कि आपको क्या चाहिए। चलिए ये हमारा हो गया टाइपिंग किस तरीके से करनी है, कौन सा बेस्ट सॉफ्टवेयर है, ठीक है, ये हो गया। अब बेस्ट पार्ट आती है कि भाई टाइपिंग करने के लिए ना केवल हमें सॉफ्टवेयर की ज़रूरत नहीं पड़ती या टाइपिंग सीखने की, इसके लिए हमारे पास बेस्ट keyboard भी अवेलेबल होना चाहिए, तभी हमारी जो टाइपिंग स्पीड है कहीं ना कहीं ग्रो करेगी। तो कौन सा वो बेस्ट keyboard है, चलिए मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, ठीक है, कि कौन सा बेस्ट keyboard आपका हो सकता है। सबसे पहले मैं बताऊंगा अलर्ट कि कौन सा keyboard यूज नहीं करना है। पहले तो ये, ये जो ये दिख रहा है ना, ये रंगीन बिरंगीन, ये नहीं, क्योंकि इसमें जो कीज होती हैं वो फ्लैट होती हैं, तो ये आपको वहां पर नहीं मिलेगा। फ्लैट, फ्लैट keyboard भी मिल सकता है देखने को किसी के सेंटर पर, बट इसके चांसेस बहुत कम है, पाँच परसेंट चांसेस फ्लैट keyboard आपको देखने को मिले। ज़्यादातर जो आपको keyboard मिलते हैं वो कैसे मिलते हैं, वो उठे हुए मिलते हैं आपको इस तरीके से। देखिए इस तरीके से इसमें जो बटन्स होते हैं, देखिए यहाँ पर, यहाँ पर बाउंस देखने को मिल रहा है, ठीक है। ये देखिए ये उठे हुए होंगे बटन, ठीक है, और इसमें आवाज़ भी आती है, देखिए इस तरीके से आवाज़ आती है। ये एक बेसिक keyboard है, ये ढाई सौ रुपये कुछ का आता है keyboard, ठीक है। आप अगर इसे लेना चाहें तो ये भी है। ये किसके लिए, जिनको टाइपिंग आती है वो आप स्पीड बढ़ाने के लिए इसका यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। मैं रिकमेंड नहीं करूंगा, मैं, मैं तो बस ऐसे ही, मैंने भी टाइपिंग बढ़ाने के लिए लिया था जब मेरा एनवीएस का एग्जाम था, मुझे ऑलरेडी पहले से आती तो मैंने बस जस्ट प्रैक्टिस के लिए, क्योंकि उस समय पैसे नहीं हुआ करते थे मेरे पास, तो ये मैं ढाई सौ रुपये का सबसे सस्ता keyboard उठा के लेके आया था, जेब्रोनिक्स का ये आता है, ठीक है। कोई ऐड नहीं कर रहा मैं, ये मेरा ही keyboard है, मैं खुद यूज़ करता हूँ, आपको कई बार देखा हुआ आपने, ठीक है। चलिए तो अ, ये keyboard कौन सा यूज़ करना है मैं बता दी। ये, ये इस तरीके का देखिए एचपी का इस तरीके का आता है, आपको दिख रहा होगा यहाँ पर, देखिए आई थिंक, ठीक है, ये आपको दिख रहा है ना, एचपी का इस तरीके का फ्लैट keyboard आता है। ये यूज़ नहीं करना सबसे पहली बात। कौन सा यूज़ करना है, सबसे बेस्ट ऑप्शन जो रहेगा आपके लिए यहाँ पर रहेगा, वो मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है।
ये, ये जो keyboard आपको दिख रहा है लॉगिटेक, लॉगिटेक का जो keyboard है यहाँ पर मैं नंबर वन पर रखूंगा, क्योंकि ज़्यादातर एग्जाम्स के सेंटर में आपको लॉगिटेक का ही keyboard देखने को मिलता है, ठीक है। आप एनबीएस का देख लीजिए, केबीएस का, जहाँ पर ज़्यादातर जो keyboard आपको देखने को मिलते हैं वो लॉगिटेक के keyboard देखने को मिलते हैं। तो आप इस कंपनी का मैं बोलूँगा प्रेफर कीजिएगा, थोड़े से महंगे आते हैं, छः सौ सात सौ की रेंज में ये चले जाते हैं, फिर भी आप इसको बाय करिएगा, काफ़ी अच्छा साउंड आता है, काफ़ी अच्छी इस पर टाइपिंग होती है। ओके, चलिए सेकंड नंबर पर मैं रखूँगा, सेकंड नंबर पर मैं रखूँगा डेल का, ठीक है। डेल के keyboard मुझे एन, जब मेरी एनबीएस की टाइपिंग हुई थी तो मुझे डेल का keyboard यहाँ पर देखने को मिला था। तो सेकंड पर मैं रखूँगा, आप डेल का keyboard यहाँ पर यूज़ करें। डेल के keyboard काफ़ी ज़्यादा उठे हुए होते हैं, काफ़ी अच्छा उनमें साउंड आता है, ठीक है। और जब आप keyboard लेने जाएँ तो पाँच सौ से ऊपर रेंज रखिएगा, उसमें काफ़ी अच्छे आपको keyboard मिल जाते हैं, ठीक है। थर्ड पे मैं रखूँगा एचपी का keyboard, ठीक है। एचपी के keyboard भी काफ़ी शानदार आते हैं। इन्हीं तीन keyboard का जो यूज़ है आपके जो एग्जाम्स होते हैं, सेंटर्स होते हैं, वहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे, या तो डेल का या एचपी का या आपको लॉगिटेक का, इन तीन कंपनियों में से आपको जो keyboard है वहाँ पर देखने को मिलता है। इसके अलावा केवल मैं टाइपिंग के लिए बता रहा हूँ, इनमें कोई भी डिफरेंस नहीं है इन कीबोर्ड्स में, बस वहाँ पर जो इंटरफेस मिलेगा मैं उस बारे में आपको सजेस्ट कर रहा था। इसके अलावा एक और आता है टीबीएस का keyboard आता है, वो भी लगभग सात सौ आठ सौ की रेंज में आता है, वो भी बहुत अच्छा आता है। उसका साउंड आप सुनेंगे ना, इतना प्यारा होता है साउंड और आवाज़ अलग ही निकलती है, ठीक है। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ, इनकी टाइपिंग बहुत शानदार होती है। और वो तीन जो मैं कैटेगरी बताई उन्हीं में से आपको एक मिलने वाला है। आप चाहे तो इस वाले को भी ले सकते हैं, जेब्रोनिक्स का है। देखिए बिल्कुल स्पेस नहीं, बिल्कुल बहुत कंजेस्टेड keyboard है ये, वो थोड़े आपके बड़े भी आते हैं, इंटेक्स के भी keyboard आते हैं, बट मैं सजेस्ट इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि एग्जाम में आपको वो, वो वाले मिलेंगे, तो इसलिए मैं सजेस्ट कर रहा हूँ। बाकी मेरा कोई मोटिव नहीं है यहाँ पर, है ना। आपको जो लेना वो ले लीजिए, जो बेस्ट थे मैंने आपको सजेस्ट कर लिए तीन, और जो उसके आइदर में भी हो सकते हैं वो भी मैंने आपको यहाँ पर प्रेफरेंस दे दी, ठीक है। आ, तो ये मैंने आपको बता दिया है ना, और इनका यूज़ नहीं करना ये मैंने बता दिया। तो ये था दोस्तों वीडियो कि किस तरीके से टाइपिंग में आप जाएंगे, सॉफ्टवेयर कौन सा यूज़ कर सकते हैं, कौन सा बेस्ट keyboard रहना चाहिए, ये मैंने बातें बता दी। इससे पहले की जो बातें थी मैं उस वीडियो में बता चुका था, अगर आपने नहीं देखा है तो जाके देखिए। इसके अलावा कोई भी डाउट है टाइपिंग से रिलेटेड तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिएगा। आने वाले समय में मैं आपको टाइपिंग करके दिखाऊंगा लाइव कि किस तरीके से सोनी टाइपिंग ट्यूटर पर आप लाइव टाइपिंग सीख सकते हैं, मैं टाइपिंग करके भी दिखाऊंगा किस सॉफ्टवेयर के थ्रू आपकी जो एन बी एस हो गया, के बी एस हो गया, typing test लेते हैं वहाँ पर, वो भी आपको करके दिखाऊंगा। जो फुल टाइपिंग होती है दस मिनट की, वो भी आपको मैं करके दिखा दूंगा किस तरीके से जब एग्जाम में जाएंगे, एग्जाम में किस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलता है, प्रॉपर एग्जाम का इंटरफेस आपको यहाँ पर दिखाने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। तो उसके लिए चैनल पर बने रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो अच्छा लगा लाइक कर देना। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।